बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इंसान का बेहतरीन साथी उसकी सेहत है। अगर उसका साथ छूट जाए तो वो हर रिश्ते के लिए बोझ बन जाता है। इसीलिए अपनी सेहत का बहुत ख्याल रखें। बेरी के पत्ते थोड़े पानी में बारीक पीस कर सर को लेप लगाएं और फिर साबुन के बगैर सर धो लें। इससे बाल लंबे और घने हो जाते हैं। सात दिन तक सात अदद मुनक्का रात के वक्त आधा पाव दूध में भिगो कर सुबह खाने से दिमागी कमज़ोरी दूर हो जाती है। जिन लोगों के गुर्दे में पथरी हो जाए वो नारियल के पानी में अंगूर का रस मिलाकर पिए, इससे गुर्दे की पथरी टूट टूट कर निकल जाती है। अगर हलक में मछली का कांटा अटक जाए तो लीमू के रस पीने से कांटा गल कर नीचे चला जाएगा। अगर रात सोते वक्त सात बादाम के दाने छीले हुए हम एक तोला मिश्री के खा लिए जाएं तो नज़र तेज़ हो जाती है। भूख अच्छी तरह ना लगती हो, पेट में कब्ज़ रहता हो तो अदरक को तराश कर रेज़ा करें, ऊपर से नमक छिड़क कर एक दो माशा खा लें। दुबलापन दूर करने के लिए रोज़ाना गन्ने का रस बाकायदगी से इस्तेमाल करें। गन्ने का रस इस्तेमाल करने से जिस्मानी वज़न बढ़ना शुरू हो जाता है। मुंह में छाले पड़ जाएं तो इमली के पत्तों का जुशांदा तैयार करें, उस पानी के गरारे करने से फ़ायदा होता है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, तुम खुद अपनी दुआओं से ही अपना मुकद्दर लिखते हो और तुम्हारी दुआएं भी तुम तक वो सब ले आती हैं जो तुम्हारा नसीब भी तुम्हें नहीं दे पाता। खाली पेट अंजीर खाने से खून की कमी एक महीने में पूरी हो जाती है। करेले की सब्ज़ी हफ्ते में दो बार खाएं तो इससे मोटापा और कब्ज़ दूर हो जाता है और चेहरे की जिल्द भी साफ़ हो जाती है। खाने को चबा चबा कर खाने से गैस नहीं होती। आंतों के ज़ख़म के लिए एक चमचा ज़ैतून में चौथाई चमचा हल्दी मिक्स करके खाने से पहले इस्तेमाल करें, इंशाअल्लाह शिफा होगी। अगर आप शादी के ख्वाहिशमंद हैं तो सूरह यासीन तीन मरतबा ग्यारह रोज़ तक पढ़ें और फिर अल्लाह से दुआ करें, जहां आप चाहते हैं शादी हो जाएगी इंशाअल्लाह।
भैंस के दूध में तीन खजूर के दाने डालकर पिएं, रोज़ कद लंबा होता चला जाएगा। बादाम की गिरी रोज़ाना खाने से कोलेस्ट्रॉल कंट्रोल में रहता है। कच्ची रोटी खाने वाले लोग बीमार हो जाते हैं। खाने का गिरा हुआ टुकड़ा दस्तरख्वान से उठाकर खा लिया जाए तो औलाद में खूबसूरती, रिज़्क में बरकतें और तकब्बुर ख़त्म हो जाता है। चार अमल बहुत बड़ा दर्जा रखते हैं। सब्र मुश्किल को टालता है, शुक्र नेमत को बढ़ाता है, ज़िक्र दर्जात को बुलंद करता है, फ़िक्र गुनाहों से रोकता है। खजूर खाने से कभी नफ्सियाती कमज़ोरी नहीं होती। दाढ़ या दांत में शदीद दर्द हो तो हस्ब ज़रूरत लौंग लेकर उसको पीस लें, फिर उस पर लीमू के चंद कतरे डालें और मुतासिरा जगह पर दांत पर लगाएं। दर्द से फौरी तौर पर निजात मिल जाएगी। नीम का रस ज़ख़म पर डालने से ज़ख़म जल्दी ठीक हो जाता है। खजूर खाने से कभी नफ्सियाती कमज़ोरी नहीं होती। टेंडे को गोश्त के साथ मिलाने की नसीहत की जाती है, क्योंकि ये गोश्त के तमाम मुज़िर असरात को बड़ी हद तक कम कर देते हैं। अगर आप अपनी उम्र कम करना चाहते हैं, अगर आप अपनी कमर कम करना चाहते हैं तो ज़्यादा पानी पीना भी इसका एक बेहतरीन टोटका है। पानी खून में शामिल होता है और चिकनाई को घलाता है, जबकि ज़्यादा पानी पीने से बदन के जहरीले मुरक्कबात भी खारिज हो जाते हैं। हर सुबह देसी लहसुन का एक या दो जवा खाना बहुत मुफीद है। अगर लहसुन को छील कर उसे चमचे से पीस कर खाया जाए और साथ ही उस पर नींबू का पानी पिया जाए तो ये एक जानिब तो खून की रवानी बेहतर होती है और दूसरी जानिब पेट की चर्बी कम करने में मदद मिलती है। मुंह से बदबू आने लगे तो सुबह सवेरे सौंफ को पीस कर पानी के साथ पी लिया करो। सर्दी के मौसम में तेल की मालिश करने से गैस की बीमारी ख़त्म हो जाती है। अंडे की सफ़ेदी रोज़ाना निहार मुँह खाने से शुगर की बीमारी ख़त्म हो जाती है। अचानक चक्कर आना शुरू हो जाए तो फ़ौरन छोटी इलायची को पानी के साथ गीला करके चाट लें, चक्कर आना बंद हो जाएंगे।
बैंगन और खरबूजे को पका के खाया जाए तो नब्बे साल तक कमर का दर्द और तकलीफ़ नहीं होती। बदन में खारिश हो तो नारियल का तेल लगाओ, खारिश दूर हो जाएगी। मसाने की कमज़ोरी के लिए और बार बार पेशाब के तंग करने की वजह से अगर आप परेशान हैं तो ये छोटा सा टोटका आजमाएं। पचास ग्राम सफ़ेद तिल और उसके हम वज़न मिश्री मिला लें। रात के वक्त सोते वक्त एक चमचा खा लें और ऊपर से कुछ भी ना पिएं। कुछ ही दिन काफ़ी है, आपका मसला जड़ से ख़त्म हो जाएगा। गुलकंद में सफ़ेद ज़ीरे के चार दाने डालकर खाएं, तीन रातों में मर्दाना ताकत घोड़े जैसी हो जाएगी। माथे पर हाथ रख के बैठने से इंसान डिप्रेशन का शिकार हो जाता है। अनानास का शरबत पथरी को खारिज करने में मदद करता है। खीरे का रस निकाल कर चेहरे पर लगाने से चेहरे पर तरोताज़गी आती है और चेहरे का रंग निखरता है। मूली के पत्तों का रस लगाने से चेहरे की कीलें एक हफ्ते में ख़त्म हो जाती हैं। सर पर घी लगाने से दिमाग को ताकत मिलती है। अंडे की सफ़ेदी जली भी हुई जगह पर लगाने से छाले नहीं बनते। इंजीर खाने से गले के तमाम अमराज में काफ़ी हद तक अफाका हो जाता है। इंजीर का गोदा बुखार के तोड़ के लिए निहायत ही फ़ायदेमंद है। काले चने कच्चे ग्यारह दाने लेकर रात को गर्म पानी में भिगोएं और सुबह निहार मुँह खा लें और यही पानी पी लें। चंद दिन में घुटनों के दर्द का मसला ख़त्म हो जाएगा। रात को सोते वक्त दूध नहीं पीना चाहिए क्योंकि इससे ये पूरी तरह हज़म नहीं होगा। दूध सुबह के वक्त या फिर शाम को छः बजे से पहले पहले पिएं। पेट में कीड़े हों तो शहद में अजवाइन मिलाकर चाट लें। जिस औरत का वज़न बढ़ जाए वो दालचीनी का दाना निहार मुँह खाए, वज़न कम होना शुरू हो जाएगा। लौंग, सौंफ और भुने हुए चने के तीन दाने ज़बान के नीचे रखकर सो जाएं। ज़िंदगी में कभी मर्दाना कमज़ोरी नहीं होगी। रोज़ाना निहार अजवा खजूर औरत दूध के साथ खा ले तो चेहरा अस्सी साल तक अठारह साल जैसा जवान रहता है। ख़वातीन हज़रात, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और बहुत से अच्छे टोटके देखने के लिए हमारे चैनल को विज़िट करें। आपका बहुत शुक्रिया। जज़ाक।